रोज़ रोज़ नाश्ते में क्या बनाए यही हमें टेंशन रहता है। तो आज मैं आप लोगों के साथ बिल्कुल फटाफट से बनने वाली इजी और स्वादिष्ट ब्रेकफास्ट की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आज मैं बना रही हूँ neer dosa और साथ ही उसके कॉम्बिनेशन में एक रस्से वाली आलू और टमाटर की सब्ज़ी जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है और इन दोनों को बनाने में आपको हार्डली बीस मिनट का समय लगेगा। और ये जो डोसे हैं ना एकदम इंस्टेंट बन करके तैयार हो जाते हैं, ना ही सोडा ना ही इनो ना ही कोई फर्मेंटेशन। बच्चे से लेकर के बुज़ुर्ग सभी खा सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि चावल ले लेंगे। तो कोई सा भी आप यहाँ पर कच्चा चावल ले सकते हैं, जो बिना बॉयल की हुई होती है ना, वही चावल आपको लेना है। मैंने यहाँ पर जीरा राइस लिया है। उस तरह की चावल आप ले सकते हैं जिससे कि हम स्पेशली खीर और खिचड़ी वगैरह बनाते हैं। तो उस तरह का वाइट आप चावल ले लें यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर एक कप चावल लिया है। चावल को आपको यहाँ पर दो से तीन घंटे के लिए भिगो के रखना है अच्छे से। और अगर आपको मॉर्निंग में से ब्रेकफास्ट में बनाना हो तो आप इसे रात में ही भीगने के लिए रख दें। अब मैंने लिया है यहाँ पर नारियल, तो ये फ्रेश नारियल है, वो हम लेंगे यहाँ पर आधा कप। और हाँ, यहाँ पर जो नारियल है ना उसे डालना ऑप्शनल है। इधर साउथ के साइड जो ये neer dosa बनता है ना उसमें चा मतलब नारियल डाला जाता है, लेकिन हमारे घर के साइड मतलब झारखंड में इसे बिना ही नारियल के बनाते हैं और उधर इसको हम लोग छिलका बोलते हैं। आप लोग के यहाँ इसे क्या बोलते हैं ज़रूर से बताइएगा। वैसे नारियल डालने से इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है और एकदम जो मतलब डोसे हैं ना एकदम वाइट वाइट बन करके तैयार होते हैं। इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और एकदम इसका स्मूथ सा बैटर यहाँ पर बना करके तैयार करेंगे। चावल यहाँ पर भीगे हुए रहते हैं ना, तो इसे पीसने में आपको हार्डली एक से दो मिनट का समय लगेगा और एकदम बारीक पीस करके ये तैयार हो जाते हैं। देखिए एकदम फाइन पिस गया है। तो यहाँ पर जो पानी की क्वांटिटी है ना वो भी मैं आपको पूरा बता दूँगी। तो अभी मैंने यहाँ पर एक कप पानी लिया था और यहाँ पर चावल को पीसने में मुझे यहाँ पर आधा कप पानी लग गया था और आधा कप मैंने यहाँ पर मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, बाकी का पानी ऐड करेंगे। तो अब क्या करना है ना, आपको थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। वैसे पानी डालने से होगा क्या ना कि जो आपके डोसे हैं ना मोटे या फिर पतले बनेंगे। अगर आप ज़्यादा पानी डालेंगे तो डोसे एकदम पतले पतले बन करके तैयार होंगे और अगर पानी की क्वांटिटी कम रहेगी तो जो डोसा है ना थोड़ा मोटा बनेगा। तो मैंने यहाँ पर टोटल ढाई कप पानी का इस्तेमाल किया है। साथ ही मैंने एक चम्मच यहाँ पर नमक डाल दिया है। तो यहाँ पर जो बैटर है बन कर के तैयार है। अभी हम बनाएंगे एक बहुत ही झटपट रस्से वाली आलू की सब्ज़ी। तो मैंने यहाँ पर दो टमाटर ले लिए हैं और ये जो टमाटर है ना थोड़े बड़े ही साइज़ के हैं।
साथ ही हम क्या करेंगे ना कि एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लेंगे। और अब हमें क्या करना है ना कि जो टमाटर है और अदरक है ना, उसे एकदम फाइन पीस करके तैयार करेंगे। और ये जो सब्ज़ी है ना, मैं यहाँ पर बिना प्याज लहसुन के बना रही हूँ, बहुत ही फटाफट से बनती है। कढ़ाई में तेल डाल दिया, जीरा डालेंगे, साथ ही यहाँ पर धनिया डालेंगे और सौंफ। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है तो ज़रूर से ऐड कीजिएगा। साथ ही तेज़पत्ता और एक सूखी लाल मिर्च ऐड किया है मैंने और थोड़ा सा हींग ऐड किया है। और जो टमाटर वाली प्यूरी हमने पीस करके रखी थी ना, वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे यहाँ पर अच्छे से भुनना है। तो भुनने से पहले हम यहाँ पर थोड़े बहुत मसाले ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा मसाला मैं यहाँ पर नहीं डाल रही हूँ, बेसिक मसाले डालेंगे। हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, साथ ही एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर आमचूर ऐड किया और आधा चम्मच लाल मिर्च। बस इससे ज़्यादा यहाँ पर कोई भी मसाला नहीं डालेंगे। फिर भी ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और फटाफट से बनती है। टमाटर को यहाँ पर दो तीन मिनट तक के लिए भून लेंगे ताकि इसमें से जो भी थोड़ा ऑयल है ना वो रिलीज़ हो जाए और अच्छा टेस्ट आए। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ पर चार से पाँच उबला हुआ आलू लिया है और इसे क्या करेंगे ना कि हाथों से इसी तरह से मैश करके डाल देंगे। तो उबले हुए आलू से बहुत ही जल्दी से सब्ज़ी बनती है। साथ ही दो हरी मिर्च ऐड किया मैंने लंबा लंबा काट करके और नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। एक बार यहाँ पर मसाले को हम आलू के साथ मिक्स करके भून लेंगे। उसके बाद ही इसमें क्या करेंगे कि पानी ऐड कर देंगे। तो पानी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा तरी चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड कीजिएगा, अदरवाइज़ मीडियम भी ठीक है। सब्जी में हम यहाँ पर बॉयल आने देंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें बारीक कटा हरा धनिया ऐड कर देंगे। साथ ही कसूरी मेथी तो ज़रूर से ऐड कीजिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला ऐड किया है। और ये जो सब्ज़ी है ना, आपको हार्डली दस मिनट भी नहीं लगेंगे इसे बनाने में। और पूरी पराठे राइस किसी के साथ भी अच्छी लगती है। और इस नीर डोसे के साथ तो इसका जो कॉम्बिनेशन है ना, बहुत ही अल्टीमेट लगता है। एक बार ट्राई करके देखिएगा। अब बना लेते हैं डोसे। तो कोई भी तवा आप ले सकते हैं, लेकिन थोड़ा हल्का तवा लीजिएगा तो बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी रहेगी। एक बार क्या करेंगे, हम बैटर को थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर तवे को अच्छे से गर्म कर लेना है आपको, तभी यहाँ पर आपको डोसे को डालना है। इसमें तेल वगैरह आपको कुछ भी नहीं डालना है, ऐसे ही डोसे बन करके तैयार हो जाएंगे। एक बार जब डोसा ऊपर से एकदम ड्राई हो जाए तो आप क्या करें, इसमें थोड़ा बहुत तेल ऐड करें। ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें, अदरवाइज़ ऐसे भी बना सकते हैं। और जैसे ही डोसा यहाँ पर पक जाएगा ना, साइड्स को छोड़ देगा, तो आप यहाँ पर ईज़िली इसे इस तरह से फोल्ड कर लें। और देखिए हमारे जो डोसे हैं यहाँ पर बन कर के तैयार हो गए हैं। मैं आपको दूसरा बना करके दिखाती हूँ। जितने भी बनाए बहुत ही अच्छे बनेंगे, लेकिन तवा को अच्छे से गर्म कीजिएगा। और देखिए यहाँ पर जो तवा है ना, उसे हाथों में उठा करके बनाइएगा ना, तो जो डोसे हैं ना फैलाने में आसानी रहेगी और एकदम पतले पतले डोसे बन करके तैयार होंगे। इसलिए मैंने बोला था कि थोड़ा हल्का तवा यूज़ कीजिएगा।
अदरवाइज़ किसी भी तवे में आप बना सकते हैं। और स्टार्टिंग में ना आप थोड़ा ही बैटर डालिएगा और उसे अच्छे से फैलाइएगा तो जो डोसे हैं ना एकदम पतले पतले बनते हैं। देखिए इस तरह से। और एक डोसा बनने में आपको हार्डली थर्टी मिनट मतलब थर्टी सेकेंड का समय लगेगा। अभी मैं यहाँ पर आपको लोहे के तवे में बना करके दिखा रही हूँ। इसमें भी जो डोसा है ना बहुत ही आराम से बन जाता है। जो तवा है ना मतलब बीच से थोड़ा ज़्यादा गड्ढा है, रोटी बनाने वाला है। तो यहाँ पर ना इसका शेप इस तरह से कुछ आ गया है, लेकिन देखिए जो डोसे हैं बहुत ही आसानी से इसमें भी निकल जाते हैं, बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। ट्राई करके देखिएगा। देखिए यहाँ पर जो डोसे हैं वो मैंने सारे बना करके तैयार कर लिए हैं और इसे सर्व करेंगे एकदम गर्मा गर्म आलू की तरी के साथ। और ये है आंवले की लौंजी, जिसकी रेसिपी मैंने कल ही शेयर की थी। और जब हम लोग छोटे हुआ करते थे ना तो हम लोग इसे चाय के साथ खाते थे, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। वैसे आप किसी भी चटनी, अचार, तरी वाली सब्जी के साथ खा सकते हैं, बहुत बहुत अच्छी रेसिपी है। और देखिए एकदम सॉफ्ट रहती है, जिसे कि बच्चे से लेकर के बुज़ुर्ग सारे लोग खा सकते हैं। ठंड में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। देखिए इसमें कितनी परफेक्ट जाली आई है। ट्राई कीजिएगा रेसिपी, मुझे कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye, take care.